हलो दोस्तो आज मैं किचन के मसालों से इम्म्यूनिटी बूस्टर चूनियम डिंक बनाऊंगी जो आपके बॉड़ी के लिए बहुत फैदा करेगा वीडियो को पूरा देखिएगा रेशिपी जरूर पसंद आएगी और मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा चलिए बनाते हैं इम्म्यूनिटी वूस्टर चोन बनाने के लिए मैंने कुछ सामगरी ली है यह कुछ मसाले हैं जो आप सभी के किचन में आसानी से मिल जाएंगे यह मेथी दाना है यह अलसी है यह शौप है यह जीरा है यह सारे मसाले जो हैं इस स्वास्थ के लिए बहुत गुणकारी होते हैं इन मसालों के फायदे के बारे में मैं कुछ बताती हूं आपको इसमें कैल्सियम आयरन और फासफोरस होता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है यह बालों को जढ़ने से भी रोपती है और सुगर को भी कंट्रोल रखता है मेथी दाना को साम को धूल कर भीगो दीजिए सुबह उसको खाली पेट चबा कर खाईए उसके पानी को भी पी लीजिए उसे भेकिये नहीं इससे सुगर कंट्रोल रहता है यह अलसी है इसके भी बहुत सारे फायदे हैं इसमें के दर्द को ठीक करता है और हाजमे को भी दुरुस्त रखता है इसलिए खाना खाने एक बाफ सौक खाई जाती है कि हादमे को दुरुस्त रखे यह जवाइन के छोटे-छोटे दाने यह भी बहुत गुणकारी है यह एसीडिटी को दूर करती है सरीर में गर्मी पैदा करत है और हमको ठंड से बचाती है सर्दी खासी जुखाम भी इससे ठीक होता है जीर बहुत गुणकारी है आप सभी लोग जानते होंगे इसमें भरपूर मात्रा में कैल्सियम होता है इससे भी हड़ियां मजबूत होती है और हाजमे को दुरुस्त रखता है उद्दाही में हम में पचास ग्राम मलसी 50 ग्राम सौब 55 अजवाइन 50 ग्राम जीरा आप अगर कम बनाना चाहें तो कोई इसपून सेट कर लीजे तो दो दए इसपून सारी समगरी ले लए लिए पीसने के पहले काम और करेंगे इनको थूड़ा-थूड़ा गरम कर लेंगे जिससे पीछने में आसानी रहेगी तो एक पैन ले लेंगे इसे में सारी सामगरी को डाल लेंगे कि इसको भूनना नहीं है कि अलका गरम करेंगे जिससे पीछने में असानी रहे अब इसको गैस में रख देते हैं गैस को वान कर लेते हैं गैस को मीडियम फ्लैम में कर लेंगे कि अब इसको लकाता्र चलाते हुए एक मिनट के लिए गरम करना हाज क्योंना नहीं यहिए noveर अलका करना हिस्वल्य profit within a शुद्पम हो जाने और च्यादा भूने भी नहीं गया घम्युको आप कर देंगे अब तक ठंद होने देते हैं ठंड़ होने आप पीशेंगे कि अब लगों 15 मिनट हो गया है इसारे मसाले ठंड़ हो गए है आप से अब इसको ग्राइंडर जार में डालेंगे कि अब इसमें ठोड़ा सब्काला नमक डाल लेते हैं कि जादा नहीं दालेंगे कि नमक ज्यादा हो जाए इस सारे मसालों में बहुत सारे पोसक तत्थ होते हैं आप लोग जरूर बनाईए गए चूड आपको सरदियों में यह ठंड से बचाएगा अब इसको पीस लेते हैं यह देखिए अच्छे से पीस गया है अब इसको चूड बन गया यह देखिए अब इसको एक बाउल में डाल लेते हैं अब यह चोड बन के तयार हो गया है अब इसको कैसे खाना है मैं आपको बताती हूं अब एक ब्लास ले लेते हैं कि अब इसमें गुर्गुना पानी डालेंगे अब एक इस्पून ले लेगे अब इसको आधा इस्पून उठाएंगे इतना इसको ऐसा ही खाल लीजे और गरम पानी पी लीजे हलका गुन्गुना यह तक गुन्गुने पानी में इसको डाल लीजे और घोल के पीली जे और फाइदा करेगा इस चोण को आपको आधा इस्पून सुबए खाली पेट गुनगुने पानी से लेना है उसके एक घंटे तक कुछ नहीं खाना है इस डिंक को आप नीमू के साथ लेंगे आधा नीमू का रज डाल लीजे तो आपके बेट लॉस में भी हेल्प करेगा चलिए मिलते हैं एक